तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा windows 11 के ऑल न्यू फीचर्स जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मैं 120 दिन से windows 11 यूज़ कर रहा हूँ।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
जो भी कुछ न्यू फीचर्स मैंने यूज़ करे हैं काफ़ी यूजफुल रहे हैं मेरे लिए, मैं वो आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
तो चलिए देखते हैं क्या-क्या फीचर्स हैं इसमें और इनको कैसे यूज कर सकते हैं और अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। तो जो पहला फीचर है वो है Voice Typing. ये विंडोज में बहुत ही पहले से, बट क्या होता था कि ऑप्टिमाइज नहीं होता था और लोग बहुत ही अच्छे से यूज नहीं कर पाते थे, बट ये इस टाइम बहुत ही मस्त कर दिया गया है। इसमें आपको करना क्या है, आपको प्रेस करना है विंडो प्लस एच की to activate this voice typing, ठीक है। तो यहाँ पर अभी बोल रहा है कि आपको कोई टेक्स्ट बॉक्स सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर अपने क्रोम में मैंने ये वर्ड ओपन कर रखा है। अब यहाँ पर मैं पॉइंट करूंगा, आप प्रेस करूंगा विंडो प्लस एच की, देख सकते हैं आप जो भी कुछ मैं बोल रहा हूँ ये प्री रिकॉर्डेड वीडियो है तो आपको इंग्लिश में दिखाई दे रहा हो क्योंकि मैं इंग्लिश चैनल पे ये वीडियो अपलोड कर चुका हूँ।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कुछ ही सेकंड्स में आपका ये पैराग्राफ टाइप हो गया। तो बहुत ही इजी है। अगर आप ब्लॉगर हैं या आप बहुत ही बड़े-बड़े ईमेल्स लिखते हैं, प्रोफेशनल वर्क करते हैं, तो आप ये यूज कर सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपने असाइनमेंट्स को टाइप करने के लिए आपको क्यों अपनी उंगलियों को थकाना है, आप इसको यूज कर सकते हैं बहुत ही ईजी से। तो ये काफी यूजफुल फीचर है बहुत ही लोगों के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट फीचर जो आता है वो काफी कमाल का है, वो है Voice Access. तो यहाँ पर ये न्यू फीचर है windows 11 में। अभी ये आपको नहीं मिलेगा क्योंकि ये देव चैनल में है। मैं ऑलरेडी देव चैनल यूज करता हूँ इसलिए मेरे पास ये फीचर है, तो इसको मैं इनेबल कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप माइक देख रहे हैं, स्लीप मोड और ये सब, ठीक है। इस पर क्लिक करते ही अब आप कुछ भी बोलेंगे ना, जैसे कि मैं बोलता हूँ ओपन क्रोम, देख सकते हैं आप ओपन क्रोम हो गया। ओपन माइक्रोसॉफ्ट एज, आप देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन हो गया। ओपन माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, देख सकते हैं आप सारा कुछ ओपन हो रहा है आपके बोलने से, मतलब अपने पीसी को कंट्रोल कर सकते हैं अपनी वॉइस से। अगर आपको क्लोज करना है यहाँ पर तो आप जाना है आपकी सेटिंग्स पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं टर्न ऑफ Voice Access. तो यहाँ पर बहुत ही ईजी है यूज करना। नेक्स्ट अमेजिंग फीचर है एंड्रॉयड एप्स ऑन windows 11, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं windows 11 में एंड्रॉयड एप्स आ चुके हैं, आपको बीटा चैनल में मिल जाएंगे। बट आपको अगर नहीं पता कैसे इंस्टॉल करना है, ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस तरीके से इंस्टॉल करके एंड्रॉयड एप्स यूज कर सकते हैं अभी के अभी। देख सकते हैं इंस्टाग्राम मैं यूज कर रहा हूँ, मोदी जी कुछ बजा रहे हैं। इसमें क्या होगा, आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। आप मल्टीपल एप्स अपने सिस्टम पर ओपन कर सकते हैं एक साथ। और यहाँ पर गेमिंग में अभी कुछ गेम्स नहीं चलते हैं, कुछ में की मैपिंग नहीं है क्योंकि ये अभी बीटा चैनल में है और ऑप्टिमाइज नहीं है। तो यहाँ पर ये एंड्रॉयड एप्स windows 11 का फ्यूचर चेंज कर देंगे, ठीक है। तो ये फ्यूचर में काफी यूजफुल होगा लोगों के लिए। नेक्स्ट अपडेट है बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है, सेटिंग ऐप्स से रिलेटेड। सेटिंग ऐप्स की यूआई कंप्लीटली चेंज हो चुकी है, आप देख सकते हैं। मैं ओपन करता हूँ, बहुत ही बढ़िया सा लुक दे दिया गया है। यहाँ पर बेस्ट पार्ट क्या है, ये क्यों इन्होंने चेंज करा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन सेटिंग आपको लेफ्ट साइड में कर दी गई। आप सिंपल एक क्लिक करते ही आपकी उसकी सारी सब सेटिंग देख सकते हैं अपने राइट साइड में, ठीक है। जैसे नेटवर्क या इंटरनेट पर क्लिक करते ही आपको सारी सेटिंग आपके राइट साइड में दिख गई, ठीक है। और यहाँ पर एप्स में जाते ही आप देख सकते हैं ऐप्स का जो अनइंस्टॉल ऐप्स करते थे आप अपने कंट्रोल पैनल में जाके वो सारे अनइंस्टॉल ऑप्शन यहाँ पर सेटिंग ऐप्स में मूव कर दिए हैं। तो पूरा कंट्रोल पैनल आपको सेटिंग ऐप्स में मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है windows 11 में। नेक्स्ट अमेजिंग फीचर है windows 11 की न्यू थीम्स। ये काफी गेम चेंजिंग होने वाली है क्योंकि यहाँ पर देखते हैं पर्सनलाइजेशन में आपको छह थीम्स या पांच थीम मिलती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं डार्क थीम, लाइट थीम और ये है ग्लो कलर वाली, तो ये भी काफी अच्छी लगती है। नेक्स्ट फीचर जो है वो काफी लोग पसंद भी कर रहे हैं, काफी लोग नहीं भी पसंद कर रहे हैं, स्टार्ट मेन्यू। स्टार्ट मेन्यू आपको सेंटर में मिलता है, आप इसको साइड में भी कर सकते हैं, बट यहाँ पर पूरा लुक आपको चेंज कर दिया गया। तो यहाँ पर आपको सारे ऐप्स मिल जाते हैं, अनपिन अनपिन जो भी करना चाहें। तो यहाँ पर ये स्टार्ट मेन्यू काफी चेंज कर दिया गया, ठीक है। आप इसको रिसाइज रिसाइज नहीं कर सकते हैं, एक ये डिसएडवांटेज है। और यहाँ पर रिकमेंडेड सेक्शन आप अभी मूव नहीं कर सकते हैं पूरा का पूरा, बट आने वाले टाइम में आप इसको पूरे पे सारे ऐप्स को पिन कर सकते हैं। ये फीचर्स आपको मिल जाएगा आपके आने वाले अपडेट्स में। नेक्स्ट फीचर जो है वो है related to task bar. New task bar आपको मिल जाता है, यहाँ पर आपको सारे आइकन्स आपको सेंटर में मिल जाते हैं। आप इसको लेफ्ट साइड में भी कर सकते हैं, राइट क्लिक करना है आपको टास्क बार सेटिंग पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपको टास्क बार बिहेवियर में जाना है। बिहेवियर में जाने के बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है सेंटर और लेफ्ट, तो यहाँ पर आप लेफ्ट में कर सकते हैं। आप एनिमेशन देख सकते हैं, एनिमेशन भी काफी ऐड करे गए हैं, तो ये काफी कूल फीचर्स इन्होंने ऐड करे हैं इसमें, ठीक है। तो सेंटर में कर लेते हैं, सेंटर में काफी अच्छा भी लग रहा है। अब यहाँ पर आपको टास्क बार आइटम्स में कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, आपको सर्च ऑप्शन आपको इनेबल करना है, आपको दिखाना है यहाँ पर, तो यहाँ पर टॉगल ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो विजिट्स आपको मिल जाती है, यहाँ पर चैट मिल जाती है, काफी चीजें इन्होंने इंट्रोड्यूस करी है यहाँ। नेक्स्ट अमेजिंग फीचर है न्यू डेस्कटॉप। यहाँ पर ऐड पे क्लिक करेंगे तो आपका न्यू डेस्कटॉप ऐड हो जाएगा, ठीक है। बेस्ट पार्ट ये है, आप अपने कोई डेस्कटॉप आप म्यूजिक के लिए यूज कर सकते हैं, कोई डेस्कटॉप अपने गेमिंग के लिए यूज कर सकते हैं, तो मल्टीपल डेस्कटॉप आप यूज कर सकते हैं। बेस्ट पार्ट ये भी है कि आप इसको रीनेम कर सकते हैं, लाइक मैं यूज करना चाहता हूँ इसको म्यूजिक के लिए, तो यहाँ पर मैं म्यूजिक टाइप कर दूंगा। अब यहाँ पर आप इसका बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं, तो सिंपल राइट क्लिक करना है और चेंज बैकग्राउंड पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा भैया क्या बैकग्राउंड आपको लगाना है, तो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, जैसे कि ये वाला सेट कर दिया। अब यहाँ पर मिनिमाइज करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो वॉलपेपर आपको मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट डेस्कटॉप पर, ठीक है। नेक्स्ट फीचर जो है न्यू विजेट सेक्शन। तो यहाँ पर आपको न्यू विजेट्स आपको टास्क बार में मिल जाती हैं। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो साइड से एक पॉपअप निकलेगा, वहां पर आपको मिलेगा वेदर और यहाँ पर अपनी स्मॉल साइज जो भी आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर ये माइक्रोसॉफ्ट की विजेट्स हैं उनको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी एक अपडेट मिला है कि यहाँ पर थर्ड पार्टी विजेट्स भी आने वाली है। Third party widgets in the sense आप अपने जैसे कि विंडोज विस्टा में यूज करते थे, आप अपने डेस्कटॉप पे वॉच लगा सकते थे या अपने डेस्कटॉप पे पिन कर सकते थे, तो वो widgets third party companies work कर रही है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। आने वाले अपडेट्स में वो आने वाली है। नेक्स्ट अमेजिंग फीचर है वो है न्यू चैट ऐप। तो यहाँ पर ये चैट ऐप माइक्रोसॉफ्ट टीम का है, तो अगर आप माइक्रोसॉफ्ट टीम यूजर हैं तो यहाँ पर आपको अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन करना है, आपके सारे फ्रेंड्स आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर आप वीडियो कॉल ऑडियो कॉल कर सकते हैं, बहुत ही ईजी, ठीक है। आप चैटिंग भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ। तो इसकी शॉर्टकट की भी है, आप विंडो प्लस सी दबाएंगे तो ये चैट ऐप ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शन ओपन माइक्रोसॉफ्ट टीम, इस पर क्लिक करते ही ये पूरा सा ऐप खोल देगा आपको। यहाँ पर आपकी नोटिफिकेशन दिख जाएंगे, नोटिफिकेशन या जो भी एक्टिविटी आप कर रहे हैं, चैटिंग आपकी दिख जाएगी, कैलेंडर दिख जाएंगे, कैलेंडर में जो भी आपकी मीटिंग शेड्यूल होंगी या जो भी आपने सेट कर रखा होगा टास्क, वो आपको सारा दिख जाएगा। तो ये माइक्रोसॉफ्ट टीम यूजर के लिए गेम चेंजिंग ऐप है, आपको अपने सिस्टम पे सारी नोटिफिकेशन दिखती रहेंगी। नेक्स्ट अमेजिंग अपडेट है रिलेटेड टू फाइल एक्सप्लोरर। तो फाइल एक्सप्लोरर पूरा कंप्लीटली चेंज कर दिया गया, राउंडेड आइकन मिलते हैं, साइड में आपको न्यू आइकन्स मिल जाते हैं और आपको टॉप पर सारे टूल्स मिल जाते हैं, कट, कॉपी, पेस्ट, डिलीट। यहाँ पर आप ड्रॉप डाउन भी देख सकते हैं, काफी कुछ चेंज कर दिया गया है। और यहाँ पर फोल्डर्स के बीच में एक्स्ट्रा पैडिंग भी ऐड करी गई है, जिससे ये देखने में काफी खूबसूरत भी लगता है। आइकन्स आप देख सकते हैं, सारे आइकन्स को चेंज कर दिया गया है, मटेरियल डिजाइन आइकन है, ठीक है। Next amazing increase productivity feature is snapping layout. तो ये आपको काफी हेल्पफुल करेगा। यहाँ पर आपके पास बिग स्क्रीन है, आप चाहते हैं कि एक साइड में मैं अपना ट्यूटोरियल देखता रहूं और साइड में अपना काम करता रहूं, या साइड में एक मूवी देखता रहूं, इधर साइड में मैं अपना जो भी वर्क कर रहा हूं मैं करता रहूं। तो यहाँ पर सिंपल आप मल्टीपल ऐप ओपन करके आपको ये ऑप्शन मिल जाता है स्नैप लेआउट का। आप अपनी स्क्रीन को स्प्लिट करके जितना साइज आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके। तो यहाँ पर दो ऐप आप देख सकते हैं एक साथ रन हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कितने भी ऐप आप रन कर सकते हैं। अगर आपको चार करने हैं तो आप देख सकते हैं मैं चारों को एक साइड में कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप चारों ऐप मेरे लग चुके हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप बहुत ही बढ़िया से अपनी एक्टिविटीज को मॉनिटर कर सकते हैं अपने स्क्रीन पर। काफी यूजफुल फीचर है, अगर आप यूज करते हैं तो कमेंट में बताइए कि हाँ ये काफी यूजफुल है मेरे लिए और मैं इसको यूज कर रहा हूँ। नेक्स्ट अपडेट है रिलेटेड टू स्टोर ऐप। तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ऐप काफी चेंज हो चुका है, पूरा यूआई चेंज कर दी गई है। देख सकते हैं आप यहाँ पर साइड में आपको होम मिल जाता है, आपके ऐप्स मिल जाते हैं, गेमिंग, मूवी, टीवी, सारे कुछ आपको देखने में मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं जैसे ही आप किसी आइटम पे क्लिक करते हैं, ऐप पे क्लिक करते हैं, एक एनिमेशन मिलता है आपको और राइट साइड में उसकी सारी डिटेल्स। तो यहाँ पर आपको ये ऐप काफी ब्यूटीफुल देखने में मिलेगा। तो अब बात कर लेते हैं windows 11 की कुछ शॉर्टकट कीज के बारे में। तो यहाँ पर विंडो प्लस एस प्रेस करेंगे तो सर्च खुल जाएगा, window plus A action center, window plus C to open Microsoft chat app. तो यहाँ पर विंडो प्लस जेड करेंगे तो स्नैप लेआउट एक्टिव हो जाएगा, window plus W open widgets, और यहाँ पर एक आपको न्यू लॉक स्क्रीन भी मिल जाती है। तो देख सकते हैं आपको टाइम सेंटर में और उसके बाद पूरा क्लीन लेआउट। तो दोस्तों यही कुछ अमेजिंग फीचर्स थे जो कि काफी मैंने यूज करे हैं और काफी यूजफुल भी हैं। तो दोस्तों यही सब था इस वीडियो में। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर चैनल पे नए हैं तो। Okay guys, thank you so much for watching this video.